Hello students, next हम डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल नंबर 3। देखो क्या कह रहा है ये, find the derivative of the following function from first principle. ठीक है, वही लगाना है जो हमने लास्ट में यूज किया था। फर्स्ट केस में हमारे पास fx का वैल्यू दे रखा है 1 अपॉन एक्स स्क्वायर। ठीक है, तो हमें पता ही है by definition of first principle, from first principle हमारे पास जो f dash x होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, limit h tends to 0 f x plus h minus f x upon f x, है ना। ठीक है, कर दो इसको अप्लाई। कैसे करोगे, हमें यहाँ पर निकालनी है जो value limit h tends to 0। देखो अगर यहाँ x है तो ये 1 अपॉन एक्स स्क्वायर होगा, अगर ये x plus h है तो ये क्या हो जाएगा आपके पास 1 अपॉन x plus h का whole square minus f x के अंदर एज it is put हो जाएगा ये वैल्यू और अपॉन में h आ जाएगा। ठीक है, अब क्या करें, एलसीएम ले लो, एक्स स्क्वायर और ये x plus h का होल स्क्वायर, नीचे एक्स स्क्वायर इसका होल स्क्वायर और ये h भी यहीं आ जाएगा। ठीक है, इसको कर दो आप ओपन, एक second, limit h tends to 0, इसको अगर मैं ओपन करूं ऊपर वाले को तो h x square minus x square minus h square minus 2xh है ना, बाहर माइनस लगा हुआ है तो उससे अंदर a plus B का होल स्क्वायर जो ओपन होगा ना सब जगह माइनस लग जाएगा, अपॉन में x square x plus h का होल स्क्वायर और h। Okay, x square से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट, केवल एच स्क्वायर और ये वाली बची है। ठीक है, माइनस एच स्क्वायर है, माइनस का 2xh है, अपॉन में एक्स स्क्वायर है, x plus H का होल स्क्वायर है। ऊपर वाले में से एक्स एच कॉमन ले लें अपन, एक सेकेंड, इसमें से मैंने h common निकाला, कितना बचा है यहाँ पर, एच स्क्वायर बचा, नहीं सॉरी ओनली एच बचा और नेगेटिव का 2x बचा, ऐसे एच कैंसिल आउट हो गया। ठीक है, अब क्या बचा आपके पास भाई, देखो फाइनली हमारे पास बच गया है माइनस का h minus का 2x upon x square और x plus h का होल स्क्वायर। अब क्या करना है आपको सिंपली, अब आप सिंपली इनको सेपरेट कर सकते हो बिल्कुल। देखो limit h tends to 0 minus का h और अपॉन में ये पूरी वैल्यू, फिर -2x x square. अब देखो अगर यहाँ जीरो पुट करूंगा h tends to तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, और यहाँ जीरो पुट करूंगा एक तो ये x से x चला जाएगा, क्या बचेगा देखो ये पूरा तो जीरो हो गया, केवल यहाँ पे माइनस का 2 बचा ऊपर। यहाँ भी अगर मैं h tends to 0 कर दूँ तो ये एक सिंगल x बचेगा और यहाँ पर x का स्क्वायर बच जाएगा, तो कितना हो गया ये माइनस का 2 अपॉन एक्स क्यूब। अब मुझे बताओ क्या समझ में नहीं आया यहाँ तक, क्लियर है? सिंपली मैंने यहाँ पर h की जगह और इस h की जगह 0 पुट कर दिया है, ठीक है। तो ये मेरे पास f dash x का वैल्यू आ गया -2 upon x cube and x is not equals to 0। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है यहाँ पर? This is complete part 1, third example है ना। 4 देख लेते हैं, वो इसका थर्ड का सेकंड पार्ट देख लेते हैं। अब देखो यहाँ एफ एक्स की वैल्यू जो दे रखी है x square minus 1 upon x है, तो हम चाहे तो इसको सेपरेट कर सकते हैं, चाहो तो ऐसे भी रख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। सेपरेट करेंगे तो ये कुछ ऐसे हो जाएगी और ये value x minus 1 upon x होगी, है ना, ऐसे होगी। अब मुझे इसका एफ डैश निकालना है, तो देखो एफ डैश एक्स का वैल्यू हो जाएगा limit h tends to 0 f x plus h minus f x upon h। अब इस फॉर्मूले को अप्लाई कर दो, कैसे करेंगे देखो, अगर यहाँ पर x था तो ये x minus 1 upon x था, अब अगर x plus h होगा तो क्या होगा, इस x की जगह भी आ जाएगा x plus h minus 1 upon x plus h minus, अब एफ एक्स की वैल्यू एज it is, तो माइनस का x हो जाएगा और ये पॉजिटिव का 1 बाई एक्स हो जाएगा, ठीक है। और अपॉन के अंदर क्या आ गया आपका h। इस पूरे को ओपन करो आप, x plus h। अब देखो ये डायरेक्टली कट कर देता हूँ मैं, काम करता हूँ, देखो ये x से कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। क्या बचा आपके पास, एक मिनट, यहाँ तो एक h बचा है ना, और माइनस अगर मैं कॉमन ले लेता हूँ तो यहाँ पर ये 1 अपॉन एक्स प्लस h है, और वैसे माइनस कॉमन लेने की जरूरत क्या है, चलो ठीक है ले लिया, मान लेते हैं माइनस कॉमन ले लिया, तो ये 1 अपॉन एक्स प्लस एच और ये पॉजिटिव नहीं होगा, फिर ये नेगेटिव हो जाएगा ये, यार अगर माइनस कॉमन लेते हैं, वरना ये नेगेटिव ही था और ये नेगेटिव का हो गया 1 बाय एक्स और ये अपॉन में है, ठीक है। यहाँ तक समझ गया ना, ऊपर ऊपर वाला चल रहा है भैया, एक मिनट, अब इन दोनों को कर लेते हैं अपन, ऊपर वाले में एलसीएम, सेकंड, केवल इस वाले में अगर मैं एलसीएम लेता हूँ देखना तो कितना हो जाएगा ये वैल्यू, ये x हुआ minus x minus h upon x x plus h, ये अपॉन h, x से x cancel out हुआ, h, ठीक है, माइनस माइनस ये प्लस हो गया, प्लस का h upon x x plus h और ये अपॉन में h। अब क्या करें, इस h को दोनों के नीचे सेपरेट करते हैं, यही करते हैं अपन हर बार, ठीक है भाई करो। अगर मैं ऐसा करता हूं तो इस h के नीचे एक h जाएगा, plus h upon x x plus h, और ये h फिर इसके नीचे भी जाएगा। क्या बचा, ध्यान देना क्या बचा, यहाँ 1 हो गया plus 1 upon x x plus h। बताओ यहाँ तक समझ में आया क्या? करना क्या है आपको, कुछ नहीं करना है। इसको फिर अपन नेक्स्ट स्लाइड पर लिख लेते हैं। हाँ देखो, अब अगर मैं यहाँ पर एक सेकेंड, हाँ, h tends to 0 करता हूँ, क्या होगा यहाँ पर जितने h है उनकी जगह 0 हो जाएगा। तो ये 1 एज it is बच गया मेरे पास। अगर इस h की जगह 0 हुआ तो नीचे कितना बचा, 1 अपॉन x और ये वाला x, तो कितना बच गया ये 1 प्लस 1 बाय एक्स स्क्वायर बच गया। या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो x square plus 1 upon x square and x is not equals to 0। बताओ समझ में आया क्या? ये हो गया answer second part. This is complete example number 3। और कोई डाउट है तो बताना कमेंट सेक्शन में। बाकी लेक्चर कैसा लगा, पसंद आया तो please like share and subscribe Gajvakra Academy. मिलते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर 4 पर, तब तक के लिए गुड बाय।